नमस्कार दोस्तों, BDRD Tutorial में आप सभी का स्वागत है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कोरोना का कहर जारी है, देश में कोरोना के केसेस तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। पिछले कुछ महीनों में हम सबने कई बार RTPCR Test कराए हैं। तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि किस तरह से आपने अब तक जितनी भी RTPCR Test कराए हैं उनकी सभी Reports एक साथ एक ही जगह से कैसे Download कर सकते हैं। भारत सरकार के Indian Council of Medical Research यानी ICMR ने एक सिंगल विंडो लिंक बनाया है, जहां एक फोन से रजिस्टर किए गए सभी RTPCR Test की Reports एक साथ मिल जाएंगी। इसके लिए हमें सिंपली ICMR के कोविड नाइन्टीन रिपोर्ट पोर्टल पर जाना होगा, जिसका URL है report dot I C M R dot O R G dot I N, जो किसी भी ब्राउजर से खुल जाएगा। यानी कि आप अपने मोबाइल से भी इस URL को एक्सेस कर सकते हैं और अपनी RTPCR Download कर सकते हैं ऑनलाइन। इस लिंक को मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेंशन कर दूंगा, ताकि आप डायरेक्टली इस लिंक पे जाएं और अपनी आज तक की सभी जो भी RTPCR Reports हैं वो Download कर सकें। तो लिंक तो मैंने जैसे आपको बता दिया है, लेकिन उसके बाद के जो बाकी प्रोसीजर्स हैं वो मैं आपको अभी बता देता हूँ। बहुत ही सिंपल प्रोसीजर्स हैं। सिंपली आपको इस लिंक पे ही जाना होगा, report dot I C M R dot O R G dot in, जैसे कि यहाँ दिख रहा है। यहाँ आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा जो आपने RTPCR Test कराते टाइम मेंशन करा होगा फॉर्म में। यहाँ गेट OTP पे क्लिक करना होगा तो आपके फ़ोन में OTP आ जाएगा। ये OTP तीन मिनट तक वैलिड रहेगा और आपको इस OTP को यहाँ पे मेंशन करना होगा। मेरे फ़ोन पे OTP आ गया है, ये देख सकते हैं आप, one zero six four nine three. उसके बाद आपको वेरीफाई एंड प्रोसीड पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक पूरा डेटाबेस खुल जाएगा, जहाँ पे एक पूरी हिस्ट्री दिख जाएगी कि आज तक मैंने कितने RTPCR Test कराए हैं। और अगर स्पेसिफिकली मैं कोई रिपोर्ट Download करना चाहता हूँ तो इन सब पे बारी-बारी से क्लिक करके मैं अपनी Reports जो है वो Download कर सकता हूँ। जैसे सपोज मैं अपनी थर्ड नंबर जो है वो रिपोर्ट Download करना चाहता हूँ, तो हिस्ट्री पे क्लिक करके एक नई विंडो ओपन हो जाएगी जहां मुझे ये सारी डिटेल्स दिखा देगा कि मेरा RTPCR Test कब हुआ है, कब कब हुआ है, और उस रिपोर्ट की जो, अ, का जो रिजल्ट था वो भी दिखा देगा। इन केस मैं इस रिपोर्ट को Download करना चाहता हूं तो एक्शन के नीचे जो सिंबल दिख रहा है Download का, उस पर क्लिक करूंगा। उस पर क्लिक करते ही मेरी जो ये, अ, रिपोर्ट है वो PDF फॉर्मेट में Download हो जाएगी। इस PDF, अ, रिपोर्ट को मैं अपने फ़ोन में सेव कर लूँगा। यहाँ जैसे सेव का ऑप्शन आ रहा है, सेव ऑप्शन पे क्लिक करते ही यहाँ मेरी रिपोर्ट जो है वो सेव हो जाएगी और ऐसे मैं अपनी सारी Reports को जो है वो Download कर सकता हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं कि मेरा रिजल्ट जो है वो नेगेटिव दिखा रहा है कोविड का। तो इस तरह से आप जो है वो अपनी सारी Reports इस लिंक पे जाके Download कर सकते हैं और मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।